हेलो दोस्तों, welcome to our channel Exam Everyday the ultimate GK solution. तो दोस्तों Rrc group d का जो एग्जाम चल रहा है 12 SEPTEMBER 1st 2nd और 3rd shift का जो एग्जाम हुआ है उसका जो है gk और gs का जो है यहाँ पर पूरा एनालिसिस आज हम यहाँ पर देखेंगे। gk और gs के ऊपर किस तरह का क्वेश्चन आया है। और ये जो है दोस्तों फेज 3 का ये जो है दूसरे दिन का एग्जाम है। फेज 3 जो है उसे नाइन्थ SEPTEMBER से यह ये जो है फेज 3 शुरू हुआ है। और दोस्तों नाइन्थ SEPTEMBER के बाद ये जो है 12 SEPTEMBER को इसका दूसरा दिन का एग्जाम था। और इस दिन में दोस्तों gk और gs का जो पैटर्न है वो आज हम, हम यहाँ पर पूरा जो है देख लेंगे। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये 100% रियल है, ये स्टूडेंट्स के पास से कलेक्ट किया गया है। और इनमें अगर कुछ क्वेश्चन जो है दिया नहीं जाता है तो वो जो है आप हमें, अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ। और दोस्तों बता दूं ये क्वेश्चन यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से इसे कलेक्ट कर सकते हैं और इसका जो है डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, वहाँ से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो ये Exam Everyday the ultimate GK solution channel है, यूट्यूब चैनल, इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को दबा देना लेटेस्ट वीडियो जल्दी से जल्दी पाने के लिए। और दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक एंड शेयर भी कर देना। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पहला जो है Rrc group d का जो है ये 12 SEPTEMBER को पहला SHIFT में किस तरह का क्वेश्चन जो है यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए दोस्तों पहला SHIFT में कुछ इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। Which committee implemented by the government to give minimum support price, यानी जो एमएसपी है उसे दोस्तों यहाँ पर रेगुलेट करने के लिए कौन सा ऐसा कमिटी है जिसे इंप्लीमेंट किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। और दोस्तों of one and half times of the cost of the farmer, यानी दोस्तों जो है जो फार्मर का जो खर्चा होता है, जो फसल, फसल उगाने में जो फार्मर का जितना खर्चा होता है उसका यहाँ पर दोस्तों 1.5 गुना जो है ये एमएसपी का रेट होगा। ये यहाँ पर कौन से कमेटी के द्वारा यहाँ पर, अ, डिसाइड किया गया था। तो दोस्तों ये जो है स्वामीनाथन कमेटी के द्वारा ये डिसाइड किया गया था। और दोस्तों बता दूं ये, ये जो क्वेश्चन है ये से अगर आप, अ, जो है ध्यान से देखेंगे तो देखिए यहाँ पर बहुत जो है डिटेल्स में ये क्वेश्चन दिया गया है। तो इतना दोस्तों डिटेल्स पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा वक्त जाया हो रहा है स्टूडेंट्स का। तो दोस्तों इस वजह से जो है टाइम मैनेजमेंट में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रहा है। और दोस्तों बता दूँ ये जो है ये इस तरह का डिटेल्ड क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर फेज 2 में भी ये देखा गया था। तो दोस्तों ये फेज 2 के तरह ही यहाँ पर भी दोस्तों फेज 3 में काफ़ी ज़्यादा जो है इस तरह से डिटेल्ड क्वेश्चन दिया जा रहा है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट जो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है इस तरह का कुछ दिया गया है, which dam is situated at the Damodar river. तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये आपको काफ़ी सिंपल लग, लग रहा होगा, पर दोस्तों जो, उम, एग्जाम में जो दिया गया था वहाँ पर ये जो है काफ़ी ज़्यादा डिटेल दिया गया था। यहाँ पर उसे यहाँ पर हमने जितने, जितना जो है हमें स्टूडेंट से पता चला है उस हिसाब से ये जो है हमने सिंप्लीफाई करके दिया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दामोदर रिवर के ऊपर जो डैम रहा है वो यहाँ पर दोस्तों मैथोन है, पंचेत है, कोनार है, त-, तिलैया है और दोस्तों यहाँ पर तेनुघाट है। ये, ये जो है डैम यहाँ पर दामोदर रिवर के ऊपर है। पर दोस्तों इनमें से कौन सा जो है ऑप्शन में दिया गया था ये तो अभी तक मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि कोई ठीक से बता नहीं पाया, पर इन्हीं में से दोस्तों कोई एक यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया होगा। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ पर इस तरह का एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, पंचायती राज फॉर्मेशन रिलेटेड क्वेश्चन। तो दोस्तों पंचायती राज जो है इसके रिलेटेड यहाँ पर, अ, क्वेश्चन पूछा गया था और इसके जो, जो है यहाँ पर दोस्तों गठन यानी फॉर्मेशन को लेके ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों देखिए पंचायती राज जो है यहाँ पर 3 टायर में ये पंचायती राज होता है। यहाँ पर देखिए दिया गया है 3 टायर में ये पंचायती राज सिस्टम जो है होता है। और दोस्तों ये जो है बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा ये, अ, बनाया गया था। और ये जो है दोस्तों इसे फादर ऑफ पंचायती राज भी यहाँ पर कहा जाता है। ये जो बलवंत राय कमेटी है इसे कहा जाता है। ये भी पिछले कुछ एग्जाम में आ गया था। और दोस्तों यहाँ पर पिछले एग्जाम में ये भी दे दिया गया था कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जो है ये पंचायती राज को यहाँ पर इंक्लूड किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन में। और दोस्तों यहाँ पर जो है ये जो है 1992 को ये जो है ऐड हुआ था कॉन्स्टिट्यूशन में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के तहत। तो दोस्तों ये सब भी दोस्तों यहाँ पर अभी तक जो है पूछे जाने वाले ये आंसर है। और दोस्तों जो इस आज जो है ये पंचायती राज के फॉर्मेशन से रिलेटेड जो क्वेश्चन है इसका ऑप्शन जो है मुझे नहीं मिला, पर ये जो है इतना जो है ये डिटेल्स अभी तक पूछा जा चुका है। और भी कुछ डिटेल्स है दोस्तों पंचायती राज से ये पूछा जा चुका है, पर वो यहाँ पर मैंने नहीं दिया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों, national anthem is related to which article of the institute Indian constitution. यानी दोस्तों जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है इंडिया का जो है यहाँ पर संविधान है उसके कौन से अनुच्छेद में दोस्तों यहाँ पर नेशनल एंथम को लेकर यहाँ पर बताया गया है। तो दोस्तों वहाँ पर जो है आर्टिकल 51 ए में इस ये जो है नेशनल एंथम के बारे में डिटेल्स दिया गया है। और दोस्तों बता दूं नेशनल एंथम जो है ये हमारा ये जनगण मन है रिटर्न बाय बाय रविंद्रनाथ टैगोर। यानी दोस्तों जो है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा ये जनगण मन जो हमारा नेशनल एंथम है ये लिखा गया था। और दोस्तों नेशनल एंथम ड्यूरेशन यानी दोस्तों ये नेशनल एंथम जो है इसे बावन सेकंड के लिए गाया जाता है। और दोस्तों जो ये नेशनल एंथम है ये पहली बार गाया गया था कलकत्ता में सेशन, कलकत्ता सेशन में। और दोस्तों ये जो है ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर 1911 को ये गाया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है। इस तरह का एक क्वेश्चन भी पूछा गया है दोस्तों के ये जो है Hirakud dam on Mahanadi river dispute lies between the states. यानी दोस्तों यहाँ पर जो है यहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। हीराकुंड डैम जो है जो महानदी रिवर के ऊपर है उसका जो है यहाँ पर विरोध की विवाद जो है वो किस स्टेट्स के अंदर है। तो दोस्तों ये जो विवाद है ये उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के अंदर है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है। नेक्स्ट इस तरह का एक क्वेश्चन भी पूछा गया है। और दोस्तों बता दूं ये जो हीराकुंड डैम था इसके रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों पहले भी पूछा जा चुका है। पहले शायद ये दो ये दो या फिर दोस्तों तीन शिफ्ट में ये क्वेश्चन पहले भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट ये एक क्वेश्चन दोस्तों दिया गया है, in which year Mendeleev discover the periodic table. यानी दोस्तों जो मेंडेलीव का जो पीरियोडिक टेबल हम जो है अभी इस्तेमाल करते हैं उससे दोस्तों यहाँ पर कौन कौन से ईयर में यहाँ पर बताया गया था या फिर दोस्तों लोगों के सामने लाया गया था। तो दोस्तों ये जो है 1869 को ये जो है मेंडेलीव का जो पीरियोडिक टेबल है वो निकाला गया था। और दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों ये जो मेंडेलीव के लेके जो यहाँ पर पीरियोडिक टेबल को लेके जो क्वेश्चन है दोस्तों ये लगभग हर एक शिफ्ट में आ रहा है, पर दोस्तों ज़्यादातर शिफ्ट में देखा जा रहा है कि ये क्वेश्चन को बदल दिया जा रहा है, कुछ और भी दिया जा रहा है, कहीं पर जो है इसका एलिमेंट पूछा जा रहा है, एलिमेंट के रिलेटेड जो है कभी कहीं पर पूछा क्वेश्चन पूछा जा रहा है और दोस्तों कहीं पर इसका और भी बहुत सारा डिटेल्स जो है यहाँ पर पूछ लिया जा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, who won Yonex Sunrise India Open 2022। यानी दोस्तों जो है जो Yonex India Sunrise India Open है ये जो है 2022 के लिए कौन से किसने जीता था। तो दोस्तों ये जो है लक्ष्य सेन ने जीता था। और दोस्तों बता दूं लक्ष्य सेन को रिलेटेड क्वेश्चन जो है पहले भी यहाँ पर आ चुका है जो Rrc group d के एग्जाम में। तो दोस्तों वहाँ पर इस तरह से पूछा गया था कि इंग्लैंड में जो बैडमिंटन कॉम्पिटिशन हुआ था उसमें जो है लक्ष्य कौन जो है यहाँ पर सिल्वर मेडल जीते थे, इस तरह का क्वेश्चन वहाँ पर पूछा गया था। तो दोस्तों उसका आंसर भी यहाँ पर लक्ष्य सेन होगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, ये क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दिया गया है Hornbill festival is celebrated in which state. तो दोस्तों हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ये कौन से स्टेट में मनाया जाता है? तो दोस्तों ये जो है नागालैंड में मनाया जाता है। और दोस्तों बता दूं फेस्टिवल से रिलेटेड क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आ रहा है, पर दोस्तों यहाँ पर हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ये आज पहली बार दिया गया है, पर फेस्टिवल से रिलेटेड ही ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इस तरह का एक क्वेश्चन दिया गया था, carp committee is also known as, यानी दोस्तों जो कार्प कमेटी है वो क्या उसे और कौन से नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों उसे जो है village and small scale industries committee के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए ये एक दोस्तों लेंस के रिलेटेड क्वेश्चन है, या फिर दोस्तों लाइट के रिलेटेड, यानी तो दोस्तों दिया गया है what is the focal length of concave mirror. तो दोस्तों कॉनकेव मिरर का जो है यहाँ पर फोकल लेंथ कितना होगा? तो एग्जैक्टली ये क्वेश्चन नहीं आया था, पर दोस्तों फोकल लेंथ के रिलेटेड ही क्वेश्चन आया था, ये जो है स्टूडेंट्स ने स्टूडेंट्स ने बताया और इसका जो है यहाँ पर स्टूडेंट्स ने जो बताया उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव इसका आंसर होगा उनके हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पर अगर ये जो है अगर नेगेटिव आंसर है और इस तरह का कुछ क्वेश्चन है तो उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर साइन जो कन्वेंशन होता है मिरर का उसके हिसाब से ये क्वेश्चन आ सकता है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है मिरर जो अगर होता है तो उसमें दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव और पॉजिटिव पॉजिटिव इस तरह का आता है। तो दोस्तों बता दूं ये जो है एक कॉन्केव मिरर है और यहाँ पर कॉन्वेक्स मिरर दिया गया है। तो कॉन्केव मिरर के लिए दोस्तों जो है उसके आगे की तरफ जो है यहाँ पर फोकस होता है तो जो है ये नेगेटिव होता है, और यहाँ पर दोस्तों कॉन्वेक्स के लिए इसके लिए भी दोस्तों आगे की तरफ अगर आएगा तो दोस्तों ये जो है नेगेटिव होगा, पर दोस्तों अगर उल्टी तरफ होगा तो ये जो है पॉजिटिव होगा और इसके लिए भी दोस्तों उल्टी तरफ ये पॉजिटिव होता है। तो दोस्तों यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर पॉजिटिव है, यहाँ पर नेगेटिव है और यहाँ पर भी नेगेटिव है। तो दोस्तों इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इसका जो है ये फोकस इस इस तरफ बनता है, तो ये जो फोकस है ये दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव होगा। तो दोस्तों इस हिसाब से ये जो है नेगेटिव हो सकता है। इसी तरह का कुछ क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन जो है पूरा श्योर मुझे नहीं मिला है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट में जरूर बताया हमें। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों आर्टिकल 23 is related to, तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये अभी तक शायद चार या फिर दोस्तों पांच शिफ्ट में अभी तक रिपीट हो चुका है। तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका यहाँ पर आंसर होगा दोस्तों prohibition of traffic in human beings and forced labour, यानी दोस्तों जो है यहाँ पर traffic of traffic in human beings और दोस्तों यहाँ पर जो फोर्स्ड लेबर है उसे यहाँ पर दोस्तों ये आर्टिकल 23 में बताया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आज पहली बार इस तरह का क्वेश्चन जो है दिया गया है। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, the distance between focus and pole of the mirror is called focal length. तो दोस्तों ये जो है काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, पर दोस्तों इस इतना ईजी क्वेश्चन आज तक जो है अभी तक जो है ये Rrc group D में इस साल का जो Rrc group d में अभी तक दिया नहीं गया है। यहाँ पर ज़्यादातर जो है दोस्तों यहाँ पर फोकल लेंथ को निकालने के लिए कोई डाटा यहाँ पर दे दिया जाता था, जैसे कि यहाँ पर कोई ये जो मिरर है इसका कोई यहाँ पर दोस्तों सेंटर ऑफ कर्वेचर या फिर दोस्तों इसका और भी कोई कुछ डिटेल्स यहाँ पर दे दिया जाता था, उस हिसाब से जो है यहाँ पर फोकल लेंथ या फिर दोस्तों जो है डाटा के हिसाब से यहाँ पर निकालने के लिए दिया जा रहा था। पर आज जो है ये थोड़ा सा अलग करके क्वेश्चन दिया गया है कि यहाँ पर बस बताया गया है कि फोकस और ये जो पोल होता है इसके अंदर जो है ये डिस्टेंस जो होता है ये डिस्टेंस को आपको मापना है। तो दोस्तों ये डिस्टेंस का जो नाम होता है वो यहाँ पर फोकल लेंथ होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है। ये क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर दिया गया है which one of the following Elements would have the largest atomic radius, यानी दोस्तों किस एटम का जो है यहाँ पर रेडियस सबसे ज़्यादा होगा, ये यहाँ पर पूछा गया है। तो दोस्तों बता दूं जो यहाँ पर ये जो पीरियोडिक टेबल है दोस्तों, ये पीरियोडिक टेबल में दोस्तों जो यहाँ पर ग्रुप में आगे की तरफ जाएगा तो उनका जो है यहाँ पर ज़्यादा जो है यहाँ पर स्मॉलर होता है, यानी दोस्तों जो एटॉमिक रेडियस होता है वो धीरे धीरे घटता है। और दोस्तों पीरियड की बात करें इस यहाँ से यहाँ पर अगर दोस्तों ऊपर से जो है आप नीचे की तरफ आएंगे तो दोस्तों ये जो है एटॉमिक रेडियस जो है वो धीरे धीरे बढ़ेगा। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए यहाँ पर दोस्तों ये चार ऑप्शन था, यहाँ पर पाँच दिया गया है। ये लिथियम और फ्लोरीन के बीच जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स का यहाँ पर कन्फ्यूजन था, इस वजह से दोस्तों इन दोनों को यहाँ पर दे दिया गया है। पर दोस्तों यहाँ पर ये तीन ऑप्शन जरूर थे और इनमें से दोस्तों आंसर ये सोडियम वाला होगा। तो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों ये, ये एक क्वेश्चन दिया गया है, where is the rock garden situated. तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये जियोग्राफी से दिया गया है। ये दोस्तों इसका आंसर यहाँ पर चंडीगढ़ में होगा। और ये रॉक गार्डन जो है ये आज पहली बार यहाँ पर एग्जाम में पूछा गया है। पर दोस्तों पहले जो है इसके रिलेटेड और भी कुछ गार्डन और यहाँ पर दोस्तों और भी कुछ जो है यहाँ पर पहाड़ के बारे में यहाँ पर पूछा जा चुका है एग्जाम में। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इस तरह का एक क्वेश्चन दिया गया है, Urdu become second official language of which state, यानी दोस्तों जो है कौन से स्टेट का जो है यहाँ पर उर्दू सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है। तो दोस्तों ये जो है आंध्र प्रदेश का है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है फेज थ्री में क्वेश्चन का पैटर्न बहुत ही ज़्यादा चेंज कर दिया गया है। यहाँ पर देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज पूछा जा रहा है जो सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज है किसी एक स्टेट का। तो दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन जो है अभी तक नहीं आया था, क्योंकि अभी तक जो है लैंग्वेज पूछा जा रहा था जो है दोस्तों जो पूरे इंडिया के ऊपर लागू था, उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर लैंग्वेज से अभी तक क्वेश्चन आ रहा था। जैसे कि पहले पूछा जा चुका है कि सबसे ज़्यादा बोलने वाला लैंग्वेज जो हिंदी है उसके बारे में यहाँ पर पूछा जा चुका है। और दोस्तों जो बंगाली है वो दोस्तों यहाँ पर सेकेंड जो है सबसे ज़्यादा बोलने वाले बोलने जा बोले जाने वाले यहाँ पर लैंग्वेज है। और दोस्तों जो यहाँ पर इसके बाद जो है मराठी आता है, तो दोस्तों ये जो है तीन नंबर पर आता है। इस तरह का क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछा जा चुका है। यहाँ पर इसके मराठी के बाद दोस्तों यहाँ पर तेलुगु आता है, तो ये तेलुगु के बारे में भी यहाँ पर पूछा जा चुका है। पर दोस्तों आज जो है यहाँ पर क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा अलग पूछ लिया गया है, ये किसी एक पार्टिकुलर एक स्टेट के ऊपर यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन जो है पहले नहीं आया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, what happened if we mix H C L acid with copper, यानी दोस्तों जो है एच सी एल एसिड को अगर हम कॉपर के साथ मिलाएंगे तो क्या होगा। तो दोस्तों ये जो है ये यहाँ पर इस तरह का एक इक्वेशन यहाँ पर दे दिया गया था और, और भी कुछ यहाँ पर जो है दोस्तों यहाँ पर इक्वेशन दिया गया था ऑप्शन में। पर दोस्तों बता दूं कि एच सी एल एसिड और दोस्तों ये कॉपर जो है इन, ये दोस्तों यहाँ पर रिएक्शन नहीं करता है, तो this reaction does not happened और दोस्तों डज नॉट एग्जिस्ट, इस तरह का यहाँ पर आंसर आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों ये क्यों नहीं जो है दोस्तों यहाँ पर रिएक्शन करता, तो दोस्तों कॉपर जो है ये डज नॉट ये रिएक्ट नहीं करता है एच सी एल एसिड के साथ, और यहाँ पर इसका डिटेल्स भी दिया गया है। Copper is below hydrogen in the reactivity series, यहाँ पर जो है ये रिएक्टिविटी सीरीज यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है हाइड्रोजन है और कॉपर जो है यहाँ पर है, तो दोस्तों कॉपर जो है काफ़ी ज़्यादा नीचे है, जिस वजह से दोस्तों यहाँ पर कॉपर जो है हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट नहीं करेगा एसिडिक फॉर्म में। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है this mean that copper is less reactive than hydrogen and hence can not displace it from the acidic solution, यानी दोस्तों जो है एसिडिक सॉल्यूशन जो है यहाँ से कॉपर जो है यहाँ पर हाइड्रोजन को नहीं हटा पाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर इस तरह का एक क्वेश्चन दिया गया है, if both the length of a wire and its cross sectional areas are doubled then what will be its Effect on the electrical resistance. यानी दोस्तों जो है यहाँ पर अगर जो है एक तार को ऐसे जो है हम ले लेंगे तो दोस्तों ये जो तार है इसका यहाँ पर अगर ये जो है क्रॉस सेक्शनल एरिया है और दोस्तों ये जो है अगर लंबाई है तो इस हिसाब से बता दूं ये जो लंबाई है इसे यहाँ पर डबल किया गया है और दोस्तों ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है इसे भी यहाँ पर दोस्तों डबल किया गया है, यानी दोस्तों ये जो है थोड़ा सा बढ़ जाएगा और ये जो है लंबाई भी थोड़ा सा दुगना हो जाएगा। तो दोस्तों इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये जो है इसका रेजिस्टेंस में कितना जो है चेंज दिखाई देगा। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो है ये अनचेंज रहेगा क्योंकि ये जो है इसका यहाँ पर फॉर्मूला दिया गया है। देखिए रेजिस्टेंस जो है इसे आर से लिखा जाता है और आर इक्वल टू यहाँ पर दिया गया है रो एल बाई ए। तो दोस्तों ये एल जो है ये यहाँ पर लेंथ को दर्शाता है और ए जो है ये एरिया को दर्शाता है, यानी दोस्तों ये जो है क्रॉस सेक्शनल एरिया को दर्शाता है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों गिवन एल एल डैश जो है अगर हम जो है ये डबल करने के बाद अगर इसे लेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एल डैश जो है वो टू एल होगा और ए डैश जो है ये टू ए होगा। तो दोस्तों उस हिसाब से जो आर डैश है यानी दोस्तों जो है यहाँ पर चेंज होने के बाद जो ये जो डबल करने के बाद जो यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा वो यहाँ पर दोस्तों आर डैश होगा और उस हिसाब से दोस्तों इसे अगर यहाँ पर ये जो फॉर्मूला में बैठा पुट करेंगे तो दोस्तों ये जो है ये आर ही देगा, यानी दोस्तों ये दोस्तों यहाँ पर R dash equal to R रहेगा। तो दोस्तों इस वजह से जो है यहाँ पर रेजिस्टेंस अनचेंज्ड रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दिया गया है in which state are black soil found, यानी दोस्तों जो ब्लैक सॉइल है ये कहाँ पर देखा जाता है, यानी काली मिट्टी जो है दोस्तों कहाँ पर मिलता है। तो दोस्तों ये जो है गुजरात और महाराष्ट्र में मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, borax is made up of what, यानी ये जो बोराक्स है जिसे हम इस्तेमाल करते हैं वो यहाँ पर किससे बनता है। तो दोस्तों ये जो है borax is compound consisting of an elementary substance called boron united with oxygen and soda. तो दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि बोराक्स जो है ये यहाँ पर बताया गया है कि एलिमेंट्री सब्सटेंस है जो है दोस्तों यहाँ पर बोरोन और ऑक्सीजन के साथ, और दोस्तों यहाँ पर सोडा, यहाँ पर दोस्तों सोडा नहीं, ये शायद यहाँ पर सोडियम होगा और ये जो है सोडा लिखा गया है तो ये सोडियम होगा यहाँ पर दोस्तों। तो ये जो है दोस्तों सोडियम जो है दो इस्तेमाल किया जाता है और बोरोन यहाँ पर चार इस्तेमाल होता है और ऑक्सीजन यहाँ पर सात इस्तेमाल होता है। इस हिसाब से दोस्तों इसका यहाँ पर फॉर्मूला निकल के आता है N A two B four O seven और टेन एच टू ओ। तो दोस्तों ये जो है इसका यहाँ पर फॉर्मूला होगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है, ये भी एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा जा चुका है। देखिए दिया गया है what is the distance between earth and E O S zero four. तो दोस्तों ये जो है ये ई ओ एस जीरो फोर जो है ये एक सैटेलाइट है, इसका यहाँ पर दोस्तों अर्थ से जो डिस्टेंस है वो यहाँ पर पूछा गया है। तो दोस्तों इस, इस जो है ई ओ एस सैटेलाइट के रिलेटेड क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है, जो दोस्तों ये किस काम आता है या फिर किस तरह से ये काम करता है, इस, इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा चुका है। पर दोस्तों यहाँ पर जो है अर्थ से इसका डिस्टेंस पूछ लिया गया था। तो दोस्तों ये जो है फाइव ट्वेंटी नाइन किमी होगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों ये ई ओ एस जो ये सैटेलाइट है इसका यहाँ पर दोस्तों फुल फॉर्म है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जीरो फोर। तो दोस्तों ये जो है इसरो के तरह से तरफ से ये भेजा गया था इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के तरफ से। और दोस्तों ये जो है एक रेडार इमेजिंग सैटेलाइट है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इसे डिजाइन किया गया है और यहाँ पर दोस्तों हाई क्वालिटी इमेज जो है ये प्रोवाइड करता है जो है दोस्तों वेदर के ऊपर, ऑल वेदर कंडीशन। तो दोस्तों वेदर का जो कंडीशन है उस हिसाब से ये जो है फोटो इमेज जो है हमें भेजता है। और दोस्तों जिससे जो है यहाँ पर agriculture, forestry, plantation, soil moisture, hydrology, flood mapping, तो दोस्तों ये सारा जो है मदद इससे मिलता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों इसी तरह का क्वेश्चन जो है आज फर्स्ट शिफ्ट में आया था। और दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट कुछ डिटेल्स भी मैंने दिया है। ये जो है दोस्तों क्वेश्चन तो नहीं आया था इस SHIFT में, पर दोस्तों ये जो है काफ़ी ज़्यादा बार दिया गया है। इसके रिलेटेड क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट इन्वेंशन है उसके रिलेटेड क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी बार देखा गया है कि दिया गया है। इस हिसाब से दोस्तों ये यहाँ पर ये लिस्ट मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया है, तो ये आप जरूर पढ़ लेना, याद करके जाना नेक्स्ट अगर आपका एग्जाम है तो। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है एटम बम जिसने बनाया था वो यहाँ पर दोस्तों रॉबर्ट ओपेनहेमर थे। और दोस्तों जो बाईफोकल लेंथ जिन्होंने बनाया था वो यहाँ पर दोस्तों बेंजामिन फ्रैंकलिन थे। ब्लड ग्रुप जिन्होंने बनाया था वो दोस्तों यहाँ पर कार्ल लैंडस्टेनर थे। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये अभी अभी शायद नाइन्थ सितंबर को ये पूछ लिया गया था। और दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों सर्कुलेशन ऑफ ब्लड जो है ये विलियम हार्वे ने बनाया है। और दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ये शायद सिक्स सितंबर को पूछ लिया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों डायनामाइट जो है ये अल्फ्रेड नोबेल ने बनाया है। और हाइड्रोजन जो है ये हेनरी कैवेंडिश ने पूछा बनाया है। तो ये हाइड्रोजन वाला भी ये भी पहले ये जो है फेज वन में शायद यहाँ पर पूछा गया था, या फिर दोस्तों फेज टू में भी पूछा जा गया होगा, मुझे याद नहीं है, पर दोस्तों ये भी पहले पूछ लिया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों इंसुलिन जो है ये फ्रेडरिक बेंटिंग ने बनाया है। और दोस्तों जो लाइट बल्ब है ये दोस्तों यहाँ पर थॉमस एडिसन ने आविष्कार किया है। और यहाँ पर दोस्तों ऑक्सीजन जो है जोसेफ प्रीस्टली ने आविष्कार किया है। और पोलियो वैक्सीन जो है जोनास एडवर्ड सॉल्क ने आविष्कार किया है। और पेनिसिलिन जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने आविष्कार किया है। और थर्मोमीटर जो है यहाँ पर गैलीलियो ने आविष्कार किया है। तो दोस्तों इस तरह का डिटेल्स भी आपको जानना जरूरी है, क्योंकि ये सारे डिटेल्स जो है काफ़ी बार पूछा जा रहा जा रहा है। इनमें से ये तीन जो है डिटेल्स है, ये ब्लड ग्रुप वाला और ये जो है सर्कुलेशन ऑफ ब्लड और दोस्तों ये जो हाइड्रोजन वाला, ये तीनों तो अभी तक पूछ लिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर कोई किसी भी एग्जाम में ये सब क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो दोस्तों चलिए अब जो है हम सेकेंड SHIFT का क्वेश्चन देख लेंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है 12 सितंबर को सेकंड SHIFT में जो किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है वो यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए ये जो है दोस्तों पहला क्वेश्चन है व्हिच एंजाइम डाइजेस्ट फैट। तो दोस्तों फैट को डाइजेस्ट करने वाला कौन सा ऐसा एंजाइम है, तो दोस्तों ये जो है लाइपेज होगा इसका आंसर। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये भी काफ़ी ज़्यादा घुमा के दिया गया था, यहाँ पर इतना सीधा सा क्वेश्चन नहीं दिया गया था जितना के स्टूडेंट्स ने बताया उस हिसाब से दोस्तों ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करके दिया गया था, डिस्क्रिप्टिव बहुत ज़्यादा दिया गया था, तो पढ़ने में बहुत सारे बच्चों का वक्त जाया हो गया। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दिया गया है what kind of image is formed by convex lens. तो दोस्तों कॉन्वेक्स लेंस जो होता है उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर कौन सा जो है किस तरह का इमेज यहाँ पर बनता है, तो दोस्तों ये जो है वर्चुअल इमेज बनता है और दोस्तों इरेक्ट इमेज बनता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये अगर एक छोटा सा अगर आप जो है एक, एक ऑब्जेक्ट को ले लेंगे तो दोस्तों ये लेंस के थ्रू जो है ये यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बड़ा होगा और दोस्तों ये जो है उल्टा दिखेगा। इस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर वर्चुअल एंड इरेक्ट ये जो है आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, which female cricketer become first to play six world cup. तो दोस्तों छः वर्ल्ड कप खेलने वाला जो है पहला फीमेल क्रिकेटर कौन है, तो दोस्तों ये जो है मिताली राज है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, who won gold in 62 KG category in wrestling in CWG. यानी दोस्तों जो है जो कॉमनवेल्थ गेम है उसमें यहाँ पर दोस्तों रेसलिंग में किसने यहाँ पर 62 केजी कैटेगरी में गोल्ड जीता है, तो दोस्तों ये जो है साक्षी मलिक ने जीता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है question, what is the formula of electric power SI unit. तो दोस्तों एसआई यूनिट में जो है यहाँ पर इलेक्ट्रिक पावर का जो है फॉर्मूला पूछा गया है। तो दोस्तों ये जो है यहाँ पर पावर का जो फॉर्मूला होता है तो वो दोस्तों यहाँ पर P equal to V I होता है और एसआई यूनिट दोस्तों जो है यहाँ पर वाट होता है। ये कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था ये तो मैं श्योर नहीं हूँ, मैंने यहाँ पर दोनों ही डाल दिया है, कोई उस, उस हिसाब से आप ये देख लेना कौन सा आया था और हमें कमेंट करके बताना। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया गया था which valley is found between middle Himalayas and Shivalik, यानी दोस्तों जो है शिवालिक और मिडिल हिमालय जो है इनके अंदर जो है यहाँ पर कौन सा वैली देखा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो है ये डान वैली देखा जाता है, ये जो है दोस्तों ये डून वैली के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर देखिए ये दिया गया है और दोस्तों यहाँ पर इसका पिक्चर भी पूरा जो है डिटेल्स के साथ दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, what takes place during oxidation. तो दोस्तों ये ऑक्सीडेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है जो दोस्तों यहाँ पर लगभग के दोस्तों अगर हर दिन में अगर तीन तीन शिफ्ट हो रहा है, एक दो तीन शिफ्ट हो रहा है, उनमें से ये दो शिफ्ट में ये ऑक्सीडेशन से रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादातर आ रहा है। पर दोस्तों इसे जो है बदल दिया जा रहा है, लगभग लगभग हर एक शिफ्ट में इसे थोड़ा थोड़ा करके बदल दिया जा रहा है, तो इसमें भी इसे थोड़ा सा बदल दिया गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया गया है what take place during oxidation. तो दोस्तों यहाँ पर जो है removal of hydrogen and addition of oxygen, ये होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों दिया गया है Indian government signed MoU with whom for Namami Ganga Gange परियोजना, यानी दोस्तों जो है ये परियोजना जो नमामि नमामि गंगे परियोजना है इसके लिए दोस्तों यहाँ पर मऊ जो है ये साइन किया गया था। ये कॉन्ट्रैक्ट दोस्तों कौन किसके साथ ये साइन किया गया था, तो ये जो है दोस्तों वर्ल्ड बैंक के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों the Ramanujan prize for young mathematician was awarded to, यानी दोस्तों जो है रामानुजन प्राइज जो है ये यंग मैथमेटिशियन के तौर पर किसे मिला है, तो दोस्तों ये जो है प्रोफेसर नीना गुप्ता को मिला है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो 12 SEPTEMBER को सेकंड SHIFT में पूछ लिया गया था। When was Maulana Azad national Urdu university जो मानू है ये एस्टेब्लिश हुआ था, यानी दोस्तों जो है ये मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी जो है जो जिसे हम शॉर्ट में यहाँ पर मानू के नाम से जानते हैं, तो ये जो है कहाँ पर कब ये जो है स्थित हुआ था, तो ये जो है 1998 को ये जो है दोस्तों एस्टेब्लिश हुआ था। और दोस्तों ये गाचीबोवली हैदराबाद में है और तेलंगाना स्टेट में। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले भी पूछा जा चुका है। यहाँ पर दिया गया है Benuban Buddha Vihar temple is situated in which state, यानी दोस्तों जो बेनुबन बुद्ध विहार जो ये मंदिर है ये किस राज्य में स्थित है, तो दोस्तों ये जो है त्रिपुरा में स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, Utkal day is celebrated in on first April in which state, यानी दोस्तों जो है फर्स्ट अप्रैल को जो है दोस्तों हम जो है अप्रैल फुल का दिन मनाते हैं, उस दिन को जो है यहाँ पर उत्कल डे के नाम से यहाँ पर कौन से स्टेट में जो है सेलिब्रेट किया जाता है, तो दोस्तों ये जो है उड़ीसा में सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों Indrayani, Indrayani medical city is situated in which state, यानी ये जो इंद्रायणी जो मेडिकल सिटी है ये किस स्टेट में यहाँ पर सिचुएटेड है, तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, what is the valency of nitrogen, तो दोस्तों नाइट्रोजन का जो यहाँ पर वैलेंसी पूछ लिया गया है, ये भी दोस्तों जो मैंने बताया था कि पीरियोडिक टेबल से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो हर एक SHIFT में उसे बदल दिया जा रहा है, तो ये भी एक दोस्तों पीरियोडिक टेबल से ही क्वेश्चन है, क्योंकि उसमें ही दोस्तों यहाँ पर जो है नाइट्रोजन का वैलेंसी यहाँ पर देखने को मिलता है। तो देखिए ये नाइट्रोजन का जो वैलेंसी है ये यहाँ पर दोस्तों तीन होगा और नाइट्रोजन का जो है जो है यहाँ पर एटॉमिक नंबर यहाँ पर दोस्तों सेवन होता है, और इसे अगर हम जो है यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो ये जो है पहले जो सर्कल में ये जो है दो इलेक्ट्रॉन रहेगा और दूसरे सर्कल में जो आठ इलेक्ट्रॉन रह सकता है वहाँ पर दोस्तों ये पाँच इलेक्ट्रॉन रहेगा। तो दोस्तों इस हिसाब से अगर इसे हम जो है दोस्तों माइनस करेंगे तो ये थ्री निकल के आएगा। तो दोस्तों ये थ्री जो है यहाँ पर वैकेंट इलेक्ट्रॉन का पेस प्लेस रहेगा, इसीलिए इसका वैलेंसी जो है ये थ्री निकल के आएगा। तो ये जो है यहाँ पर बताया गया है, ये भी डिटेल्स यहाँ पर बता दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, who is the parliamentary minister of India in March 22, यानी दोस्तों जो है मार्च 2022 को जो है यहाँ पर आ, कौन जो है यहाँ पर पार्लियामेंट्री मिनिस्टर थे, तो ये जो है दोस्तों यहाँ पर ओम बिरला थे। तो दोस्तों बता दूं ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके रिलेटेड और भी क्वेश्चन यहाँ पर पहले पूछ लिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दिया गया है what is the percentage of river reservation for women in Bihar, यानी दोस्तों बिहार में जो है यहाँ पर वोमेन के लिए जो रिजर्वेशन होता है उसका यहाँ पर परसेंटेज कितना है। तो दोस्तों ये जो परसेंटेज है ये फिफ्टी परसेंट है बिहार में। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, which of this article is not covered under fundamental rights, यानी दोस्तों जो है इनमें से कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो दोस्तों यहाँ पर फंडामेंटल राइट्स के अंदर जो है नहीं आता है। तो दोस्तों अंदर का नहीं आता है, तो ये जो है दोस्तों यहाँ पर चालीस जो है ये आर्टिकल यहाँ पर इसके अंदर का नहीं आता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, where is Belur Math situated, यानी दोस्तों जो है ये वेयर is Belur Math यानी दोस्तों बेलूर मठ कहाँ पर है ये यहाँ पर पूछा गया था। तो दोस्तों इस ये जो है क्वेश्चन ये काफ़ी ज़्यादा घुमा के दिया गया था, इतना सीधा नहीं दिया गया था। इसका जो है किस तरह से इसे दोस्तों यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया था ये तो कोई बता नहीं पाया, पर दोस्तों इसे काफ़ी ज़्यादा डिस्क्राइब करके बताया गया था। और दोस्तों बता दूँ इसका यहाँ पर आंसर होगा वेस्ट बंगाल। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, नेक्स्ट ये एक क्वेश्चन दिया गया है, where is the headquarter of I M I C A R, यानी दोस्तों ये जो आई सी ए आर है इसका यहाँ पर हेडक्वार्टर कहाँ है, ये दोस्तों यहाँ पर न्यू दिल्ली में होता है, है। तो आप देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है 12 SEPTEMBER को जो 3rd shift का जो एग्जाम हुआ है उसका जो है किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है gk और gs के ऊपर, ये अब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखिए दोस्तों पहला जो है ये 3rd shift का क्वेश्चन कुछ इस तरह का दिया गया है, panchayat election are whole held for how many years, यानी दोस्तों जो है पंचायत इलेक्शन जो है यहाँ पर होता है कितने वर्षों के बाद ये जो है पंचायत का जो चुनाव होता है वो होता है। तो दोस्तों पंचायत चुनाव जो है ये फाइव ईयर्स के अंतर्गत जो है ये होता है, यानी दोस्तों पाँच साल के बाद बाद ये जो है होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन को जिस तरह का दिया गया है, by from which country is the fundamental duty taken, यानी दोस्तों जो है फंडामेंटल ड्यूटी जो है ये किस कंट्री से जो है यहाँ पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिया गया है। तो दोस्तों ये जो है रशिया से लिया गया है। और दोस्तों इसके बारे में और भी कुछ डिटेल्स दिया गया है, देखिए दिया गया है in 1976 the fundamental duties of citizens were added by the forty second constitutional amendment act based on the report of the Swaran Singh committee. Next यहाँ पर दोस्तों earlier there were ten fundamental duties. Next यहाँ पर विथ your child और any one between the age of sixteen and fourteen. Next यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या डिटेल्स दिया गया है, ये भी दोस्तों एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी ज़्यादा बार रिपीट हो गया है। दिया गया है कि what happens when zinc react with hydrochloric acid. तो आप यहाँ पर दोस्तों ये क्वेश्चन जो है ये कुछ जो है यहाँ पर डाउट है, क्योंकि दोस्तों कोई स्टूडेंट बता रहा था कि हाइड्रोक्लोरिक क्लोरिक एसिड दिया गया था, कोई यहाँ पर बताया कि सल्फ्यूरिक एसिड यहाँ पर दिया गया था। तो दोस्तों मैंने दोनों ही चीज़ जो है यहाँ पर दे दिया है। यहाँ पर जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ अगर जो है जिंक का यहाँ पर रिएक्शन कराया जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर जो है जिंक क्लोराइड तैयार होगा। और दोस्तों यहाँ पर जो है इसका इक्वेशन दिया गया है। और दोस्तों हाइड्रोजन गैस तैयार होगा, यानी जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन जो है ये बाई प्रोडक्ट होगा। पर दोस्तों अगर सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ये रिएक्शन हुआ, ये देखिए यहाँ पर दिया गया है जिंक के साथ जो है सल्फ्यूरिक एसिड के रिएक्शन के बाद जो है यहाँ पर हाइड्रोजन गैस बनेगा और दोस्तों जिंक सल्फेट बनेगा, उसका रिएक्शन दोस्तों यहाँ पर दे दिया गया है। जिंक के साथ सल्फ्यूरिक एसिड का रिएक्शन होगा तो जिंक सल्फेट ये देखिए यहाँ पर बना और दोस्तों यहाँ पर हाइड्रोजन भी बनेगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया गया है who was given the Major Dhyanchand award award, यानी दोस्तों जो है मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो है ये किसे दिया गया है। तो दोस्तों ये जो है अभी ऑप्शन के मुताबिक दोस्तों यहाँ पर नीरज चोपड़ा को दिया गया है। और दोस्तों बता दूं नीरज चोपड़ा के साथ साथ ये जो है 2021 का दोस्तों ये अवार्ड दिया गया था और 2021 को दोस्तों नीरज चोपड़ा को जो है एथलेटिक्स से दिया गया था, रवि कुमार दहिया को दिया गया था रेसलिंग से। ये क्वेश्चन दोस्तों पहले जो है पूछा जा चुका है Rrc group D में। लोवलीना बोरगोहेन को दिया गया था, ये भी दोस्तों पूछा जा चुका है पहले जो है किसी एक शिफ्ट में। और पी आर श्रीजेश को दिया गया था, ये भी दोस्तों पूछा जा चुका है। और अवनी लेखा लेखारा को दिया गया था, सुमित अंटिल को दिया गया था, प्रमोद भगत को दिया गया था, कृष्णा नगर को दिया गया था, मनीष नरवल को दिया गया था, मिताली राज को दिया गया था, ये भी दोस्तों पूछा जा चुका है पहले शिफ्ट में। सुनील छेत्री और मनप्रीत सिंह को दिया गया था। तो दोस्तों ये जो है ये जो चार जो है ये पहले जो है शिफ्ट में पूछा जा चुका है। दोस्तों ये फेज टू में ज़्यादातर पूछा जाता था और फेज वन में भी एक बार एक या फिर दो बार ये पूछा जा चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है। नेक्स्ट इस तरह का एक क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पर, where was the forty fourth chess olympiad held in twenty twenty two, यानी 2022 को जो है फोर्टी फोर्थ जो चेस ओलंपियाड है वो कहाँ पर हुआ है। तो दोस्तों ये जो है चेन्नई में हुआ है। और इसमें दोस्तों यहाँ पर पोडियम में जो थे यहाँ पर ओपन में दोस्तों यहाँ पर उज्बेकिस्तान और दूसरे जो है सिल्वर मेडल के लिए यहाँ पर दोस्तों आर्मेनिया और ब्रोंज मेडल के लिए यहाँ पर दोस्तों इंडिया था। और वोमेन के अगर अंतर्गत यहाँ पर देखा जाए तो जो है दोस्तों पहले नंबर पर यहाँ पर दोस्तों यूक्रेन था, दूसरे में यहाँ पर दोस्तों जॉर्जिया था और तीसरे में यहाँ पर दोस्तों इंडिया था। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों बेस्ट प्लेयर जो थे ये जो है chess forty fourth chess olympiad में जो है दोस्तों बेस्ट प्लेयर जो थे वहाँ पर ओपन में दोस्तों ये डेविड होयल थे। और दोस्तों यहाँ पर वोमेन में जो यहाँ पर बताया जाए तो ये जो है दोस्तों ओली ओलिविया क्लोलबा क्लोलबासा थे। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है। Which of the festival is celebrated in Goa, यानी कौन सा फेस्टिवल जो है ये गोवा गोवा में जो मनाया जाता है। तो दोस्तों गोवा में जो मनाया जाता है वो साउ जाओ फेस्टिवल है, ये दोस्तों जो है गोवा में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, where did George five come to India, यानी दोस्तों जो है कहाँ कब जो है ये जॉर्ज फाइव जो है ये इंडिया में आए थे। तो दोस्तों ये जो है कहाँ पर आए थे, ये दिल्ली में आए थे। ये क्वेश्चन दोस्तों थोड़ा सा शायद यहाँ पर गलत लिखा गया है, पर दोस्तों नेक्स्ट ये जो है ये इसे एक फिर से एक बार दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, वो आप यहाँ पर जरूर देख लेना। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, what is the valency of element in group two, यानी दोस्तों जो है ग्रुप टू में जो एलिमेंट होता है उसका यहाँ पर वैलेंसी पूछा गया है। तो दोस्तों उसका जो वैलेंसी है वो यहाँ पर दोस्तों दो होता है। और दोस्तों ये जो वैलेंसी होता है वो किसे कहा जाता है, तो वैलेंसी जो है दोस्तों the combine combining power और the combining capacity of an element is called valency. तो दोस्तों ये भी आपको जानना जरूरी है क्योंकि एक दो शिफ्ट में इस तरह का क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों दिया गया है synthesis of protein in plant, यानी दोस्तों जो प्रोटीन जो यहाँ पर प्लांट बनाता है तो वो जो है यहाँ पर किससे जो है ये प्रोटीन बनाता है, तो प्लांट जो प्रोटीन बनाता है वो यहाँ पर नाइट्रोजन से बनाता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या दिया गया है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये अभी तक शायद यहाँ पर सात या फिर आठ शिफ्टों में जो है ये रिपीट हो गया है अभी तक। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है मेंडलीव ने जो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट किया था वो यहाँ पर दोस्तों किसके ऊपर किया था, तो दोस्तों वो जो है यहाँ पर पीस के ऊपर ये किया था, यानी दोस्तों जो मटर के दाने होते हैं, जो मटर के जो पौधे होते हैं उसके ऊपर ये जो है एग्जाम एक्सपेरिमेंट किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया गया है who is called the sorrow of Bihar, यानी दोस्तों जो सरो ऑफ बिहार के नाम से यहाँ पर किसे दोस्तों बुलाया जाता है, तो ये जो है दोस्तों कोसी रिवर को यहाँ पर दोस्तों बिहार के दुख की दुख की नदी जो है ये बताया जाता है। यहाँ पर दोस्तों जो शोक की नदी है ये बताया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, ये भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। When did Mother Teresa get the title of pope, यानी दोस्तों जो है मदर टेरेसा को पोप की टाइटल यहाँ पर कब दिया गया था, तो दोस्तों ये जो है दो हज़ार तीन को दिया गया था। Mother Teresa was beatified in twenty twenty-three to two thousand three by Pope John Paul II after the after a first miracle was attributed um, to her answering an Indian woman's prayer to cure her brain tumor according to the uh, Vatican. Next यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए ये काफ़ी बार रिपीट हो गया है, अभी ये क्वेश्चन जो है दोस्तों अभी तक छः या फिर सात बार ये जो है रिपीट हो चुका है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया है the what is the number spoken language in Telugu in India, यानी दोस्तों जो है कौन से नंबर पे जो है ये तेलुगु जो बोला जाता है इंडिया में वो है, यानी तेलुगु जो है भारत में कौन से नंबर पे बोली जाती है, तो ये जो है फोर्थ पोजीशन होल्ड करता है। तो दोस्तों ये पहले भी मैंने कराया है इसी वीडियो में, तो ये जो है पहले वाले में जो है दोस्तों यहाँ पर हिंदी रहता है। नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों अगर बताया जाए दूसरे वाले में यहाँ पर दोस्तों बंगाली रहता है, और बंगाली के बाद अगर दोस्तों बताया जाए बंगाली रहता है, और दोस्तों बंगाली के बाद तीसरे स्थान पे यहाँ पर दोस्तों मराठी रहता है, और दोस्तों मराठी के बाद जो है ये फोर्थ पोजीशन में ये दोस्तों यहाँ पर तेलुगु रहता है। तेलुगु दोस्तों जो है यह चौथा ऐसा दोस्तों बोला जाने वाला भाषा है। और दोस्तों फिफ्थ पोजीशन में ये भी दोस्तों एक बार पूछ लिया गया था, फिफ्थ पोजीशन में जो है यहाँ पर तमिल रहता है। तो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों अगर बताया जाए तो सबसे कम बोले जाने जो भाषा है भारत में वो दोस्तों यहाँ पर संस्कृत है। तो दोस्तों संस्कृत जो है यहाँ पर सबसे कम कम बोले जाने वाला भाषा है, तो ये भी आपको जानना जरूरी है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, the climate of India is not affected by. तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन दिया गया था वो मुझे अभी तक नहीं मिला है, तो वो जो है अगर मुझे मिले तो मैं जो है इस वीडियो में इसे डाल दूंगा, और अगर आपको पता है तो आप जो है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों climate of India is not affected by, यानी दोस्तों क्लाइमेट जो है इंडिया का जो जलवायु है वो किससे प्रभावित नहीं होता है, प्रभावित नहीं होता है। तो ये जो है दोस्तों अभी तक इसका ऑप्शन नहीं मिला है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या दिया गया है, what is the mass of carbon and hydrogen, यानी दोस्तों कार्बन और हाइड्रोजन का जो है यहाँ पर जो मास होता है वो कितना है। तो यानी दोस्तों जो वजन होता है वो कितना है। तो बता दो दोस्तों इसका जो मास होता है यहाँ पर देखिए एटॉमिक मास जो होता है कार्बन का वो यहाँ पर दोस्तों बारह दशमलव जीरो एक होता है और दोस्तों हाइड्रोजन का जो है ये एक दशमलव जीरो एक वन एक होता है। और दोस्तों यहाँ पर ऑक्सीजन का अगर बताया जाए, यहाँ पर ऑक्सीजन हालांकि पूछा नहीं गया था, पर दोस्तों फिर भी ऑक्सीजन का आपको जानना जरूरी है क्योंकि नेक्स्ट एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। तो ऑक्सीजन का यहाँ पर दोस्तों एटॉमिक मास जो है वो सोलह होता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है, ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी बार अभी तक पूछा जा चुका है, पर दोस्तों ये जो है काफ़ी बार चेंज किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है tenure of twelve five year fifth year five year plan, यानी दोस्तों जो पंचवर्षीय की योजना है उसमें दोस्तों यहाँ पर बारहवीं जो पंचवर्षीय योजना है उसका कार्यकाल कितना था। तो दोस्तों उसका कार्यकाल जो है यहाँ पर दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक था। यहाँ पर दोस्तों ये भी अभी तक पूछा जा चुका है कि कौन सा पंचवर्षीय योजना जो है वो चार साल के लिए चला था, यानी दोस्तों जो है कौन सा पंचवर्षीय की योजना यहाँ पर चार साल के लिए चला था। ये दोस्तों इसका आंसर होगा ये फिफ्थ जो पंचवर्षीय योजना था वो यहाँ पर दोस्तों चार साल के लिए, फिर सिर्फ चार साल के लिए ये चला था, ये भी आपको जानना जरूरी है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी काफ़ी बार रिपीट हो गया है। Who was the real founder of Jainism, यानी दोस्तों जो जैन धर्म का यहाँ पर वास्तविक संस्थापक जो थे वो कौन थे। तो दोस्तों ये जो है इसका आंसर होगा यहाँ पर ऋषभ देवा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या क्वेश्चन दिया गया है, ये भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया गया है दोस्तों on which factor does the electric conductivity of a metal depend, यानी दोस्तों जो है एक मेटल का यहाँ पर इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी जो है ये किसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये जो है दोस्तों electrical conductivity depends on on temperature, यानी दोस्तों ये जो है ये डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर। टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ ये जो है कंडक्टिविटी वो जो है घटता है, तो इस हिसाब से जो है ये जो है डिपेंड करता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दिया गया है which is the second largest tiger reserve in India, यानी दोस्तों जो है इंडिया में दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा जो है यहाँ पर सेकंड लार्जेस्ट जो है टाइगर रिजर्व कौन सा है। तो दोस्तों सबसे बड़ा जो यहाँ पर टाइगर टाइगर रिजर्व है वो यहाँ पर दोस्तों नागार्जुन सागर ये जो है, है दोस्तों यहाँ पर दोस्तों श्रीशैलम ये टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह का क्वेश्चन दिया गया है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दिया गया है कि diphtheria disease is caused by, यानी दोस्तों डिप्थीरिया डिजीज जो है ये किसके वजह से होता है। तो ये जो है दोस्तों बैक्टीरियल डिजीज है, तो और ये जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा खतरनाक डिजीज है, ये भी आपको जानना जरूरी है। तो दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है question was asked by giving picture of amoeba. तो दोस्तों एमीबा को यहाँ पर जो है एक पिक्चर दे दिया गया था और उसके हिसाब से एक क्वेश्चन पूछा गया था। हालांकि जो है क्या क्वेश्चन था वो तो अभी तक क्लियर नहीं है, कोई ठीक से बता नहीं पाया, पर दोस्तों ये जो है इसका आंसर जो है मैंने यहाँ पर इस तरह से जो है ये डिटेल्स दिया है। तो ये जो है एमीबा के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स है। And amoeba reproduce by binary fission. And दोस्तों यहाँ पर दिया गया है amoeba is a type of unique unicellular organism that has the ability to change its shapes. Next यहाँ पर दिया गया है digestion of food in amoeba, ये जो है दोस्तों एमीबा होगा, यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गया, take place in the वेगस। तो दोस्तों ये जो है यहाँ पर वेगस में ये जो है एमीबा का यहाँ पर डाइजेशन होता है, ये सब भी आपको जानना जरूरी है क्योंकि इसी रिलेटेड जो है क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया था। तो दोस्तों इसी तरह का क्वेश्चन जो है आज 12 SEPTEMBER को जो है दिया गया था, जो है फर्स्ट सेकेंड और दोस्तों 3rd shift में ये इसी तरह का क्वेश्चन जो है दिया गया था। और दोस्तों बता दूं हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है इसे आप ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर जो है इसका आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगा। और हमारा ये जो यूट्यूब चैनल है इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर देना है और कमेंट करके बताना कोई क्वेश्चन अगर छूट जाए वो अगर आपको याद है, आप, आपका अगर जो है ये तीनों SHIFT के अंदर जो है आपका अगर एग्जाम था तो आपको अगर याद है तो आप जो है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, इसी तरह का वीडियो जो है हम लाते रहेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। Thank you.